Hello friends, welcome back to the another video. तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं CGPSC Chhattisgarh public service commission का। अगर आप यहां पे फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं SSC state service examination 2023-24 का, अगर आप यहां पे फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं या आप किसी भी पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं CGPSC में और आपको फॉर्म में फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने में दिक्कत एंड प्रॉब्लम आ रहा है, तो कैसे फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करेंगे आज के वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। रिसाइज करके भी बताया जाएगा, अपलोड करके भी दिखाया जाएगा। आप इस वीडियो को ज़रा सा भी स्किप नहीं करेंगे ताकि आप मिस्टेक फ्री फॉर्म में फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड कर पाएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल में नहीं हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आने वाले जो भी अपडेट होंगे वो आपको मिल जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सबसे पहले अपलोड करने से पहले यहाँ पे जो नोट दिया गया है इसको आपको रीड करना है। यहाँ पे आपको बोला गया है कि आपका जो फोटो होता है वो आपका तीस के बी से आपका सौ के बी के बीच में होना चाहिए। सिग्नेचर जो होता है वो आपका बीस के बी से पचास के बी के बीच में होना चाहिए। साथ में आपको जेपीजी फॉर्मेट में, पीएनजी फॉर्मेट में, जेपीईजी फॉर्मेट में आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। यही फॉर्मेट में आपको केवल अपलोड करना है, पीडीएफ फॉर्मेट में आपको अपलोड नहीं करना है, नहीं तो आपका फोटो अपलोड नहीं होगा, सिग्नेचर अपलोड नहीं होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर को रिसाइज करते हैं, इसके बाद मैं आपको अपलोड करके दिखाता हूँ। यहाँ पे आपको मिस्टेक नहीं करना है गाइस। बहुत सारे कैंडिडेट फोटोग्राफ और सिग्नेचर में मिस्टेक करते हैं जिससे उनका एडमिट कार्ड नहीं आता है, फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें, इसके बाद ही आपको फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है ताकि आप मिस्टेक फ्री फॉर्म में फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड कर पाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे फ़ोटो और सिग्नेचर को रिसाइज करने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में आना है। यहाँ पे आपको एक ऐप इंस्टॉल करना होगा जो कि आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। फ़ोटो रिसाइजर आपको सर्च कर लेना है। इस वाले एप्लीकेशन को क्या करना है, इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन में। अगर आप किसी अदर एप्लीकेशन का यूज़ करके रिसाइज करना चाहते हैं तो आप उस वाले एप्लीकेशन से भी आप रिसाइज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे फ़ोटो रिसाइजर से आपको यहाँ पे रिसाइज करके आपको दिखा रहा हूँ। आप किसी भी एप्लीकेशन का यूज़ करके रिसाइज कर सकते हैं। बस आपका जो फाइल का जो साइज़ होता है वो आपका सही होना चाहिए। अगर आपका फाइल का जो साइज़ होता है वो आपका सही नहीं होगा तो अपलोड नहीं होगा। ये एप्लीकेशन फ्री है, इसके लिए आपको कोई भी फीस वगैरह पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे मैं मोबाइल से आपको रिसाइज करके दिखा रहा हूँ। सबसे पहले आपको आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा फ़ोटो। तो सिंपली आप यहाँ पे सेलेक्ट फ़ोटो में आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको उस वाले फ़ोटो को सेलेक्ट करना है जिसको आप अपलोड करना चाहते हैं। तो यहाँ पे सिंपली मैं उस वाले फ़ोटो को सेलेक्ट कर लिया है। तो इस प्रकार क्या करना है, आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है आपका फ़ोटो। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो फ़ोटो होता है कुछ इस प्रकार यहाँ पे होना चाहिए। फ़ोटो में डेट और नाम मेंशन करना चाहेंगे तो यहाँ पे कर सकते हैं, नहीं मेंशन करना चाहेंगे तो आपका जो फ़ोटो होता है कुछ इस प्रकार यहाँ पे होना चाहिए। आपका फेस में किसी प्रकार का मास्क नहीं लगाना है, चश्मे का यूज़ नहीं करना है, कैप वगैरह आपको नहीं लगाना है। इस प्रकार आपका जो फेस होता है वो आपका क्लियर होना चाहिए। फोटो को रिसाइज करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे रिसाइज में क्या करना है, आपको क्लिक कर देना है।
इसके बाद आप यहाँ पे ऊपर के स्क्रॉल करना है, यहाँ पे आपको फाइल साइज मिल जाएगा, फाइल का साइज अगर सेट करना है तो। इसके बाद सिंपल यहाँ पे क्या करना है, रेजोल्यूशन एंड फाइल साइज में आएंगे, यहाँ पे कस्टम में आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसका जो विड्थ और हाइट होता है वो आपको सबसे पहले सेट करना है। विड्थ रखना है आपको 350, हाइट रखना है आपको 450। फाइल का जो साइज होता है वो आपको यहाँ पे सेट करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सबसे पहले इस वाले बॉक्स में अनटिक करना है और आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको चौवालीस के बी में आपको कन्वर्ट कर लेना है। या आपको क्या करना है, तीस के बी से सौ के बी के बीच में ही आपको कन्वर्ट कर लेना है। तो सिंपल यहाँ पे मैं अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको कन्वर्ट कर लेना है। सिंपल यहाँ पे मैं चालीस के बी में कन्वर्ट कर लेता हूँ। ध्यान रहे आपका जो के बी होता है वो आपका तीस के बी से कम नहीं होना चाहिए फ़ोटो का, और आपका सौ के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तीस के बी और सौ के बी के बीच में आपका होना चाहिए फ़ोटो। सिंपल यहाँ पे आपको क्या करना है, के बी में आपको टिक करना है, एम बी में आपको टिक नहीं करना है, ओके में आपको क्लिक कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो फोटो होता है वो रिसाइज हो चुका है चालीस के बी में। सिंपली आपको यहाँ पे गैलरी ऑप्शन में जाना है, बस आपको टच कर देना है। आपको जिस भी फोल्डर में आपको सेव करना है आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, कुछ भी नहीं करना है आपको। सिंपली यहाँ पे आपको फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है, आपका उस फोल्डर में आपका ऑटोमेटिक सेव हो जाएगा। बस आपको यहाँ पे टच कर देना है, बस गैलरी ऑप्शन में आपका ऑटोमेटिक यहाँ पे सेव हो जाएगा। ऐसे ही क्या करना है, आपको सिग्नेचर को भी यहाँ पे सेलेक्ट करके रिसाइज कर लेना है। आपका सिग्नेचर कुछ इस टाइप से यहाँ पे होना चाहिए, ब्लैक या ब्लू इंक का यूज़ करना है, अदर जो पेन होता है उसका यूज़ नहीं करना है, ब्लैक या ब्लू इंक का ही यूज़ करना है। Then यहाँ पे आपको रिसाइज में आना है, रिसाइज में आपको यहाँ पे सिंपली ऊपर के स्क्रॉल कर लेना है। ऊपर के स्क्रॉल करेंगे आपको यहाँ पे फाइल साइज मिल जाता है। सिंपली यहाँ पे क्या करना है, कस्टम में यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। सिंपली कस्टम में क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको तीस के बी में आपको यहाँ पे कन्वर्ट कर लेना है। ज़्यादा के बी में आपको कन्वर्ट नहीं करना है, तीस के बी में ही आपको कन्वर्ट कर लेना है। तो सिंपल तीस या आप यहाँ पे चालीस के बी में भी आप कन्वर्ट कर लेंगे। ध्यान रहे पचास के बी से आपको ज़्यादा नहीं करना है। तो इस प्रकार आपको तीस के बी और पचास के बी के बीच में आपको यहाँ पे कन्वर्ट कर लेना है। तो सिंपल यहाँ पे मैंने चालीस के बी में यहाँ पे कन्वर्ट कर लेता हूँ। इस प्रकार आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे आपको चालीस के बी में आपका जो होता है सिग्नेचर उसको आपको यहाँ पे कन्वर्ट कर लेना है। तो सिंपल यहाँ पे मैं चालीस के बी में कन्वर्ट कर लेता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जैसे आप चालीस के बी में कन्वर्ट कर लेंगे, then आपको यहाँ पे गैलरी ऑप्शन में जाना है और आपको बस क्या करना है, आपको टच कर देना है, ऑटोमेटिक ही आपका सेव हो जाएगा गैलरी में। अब चलिए फ्रेंड्स, जो मैंने फोटो और सिग्नेचर रिसाइज किया है अपलोड करके दिखा देता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं photograph and signature upload section में आ चुका हूँ। सबसे पहले यहाँ पे मैं अपलोड फोटो में क्लिक करूँगा। फोटो अपलोड करने के लिए आपको यहाँ पे सबसे पहले क्या करना होगा, यहाँ पे फाइल को सेलेक्ट करना होगा। तो आपका जो फोटो होता है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। फोटो सेलेक्ट करेंगे आपका अपलोड हो जाएगा। सिग्नेचर को भी आपको सेलेक्ट करना है, जो भी मैंने यहाँ पे सिग्नेचर सेलेक्ट किया है वो मतलब रिसाइज किया है, उस सिग्नेचर को यहाँ पे सेलेक्ट करके अपलोड कर देता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो फोटो और सिग्नेचर होता है अपलोड हो जाएगा। डिलीट करना चाहेंगे तो यहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं। इसके बाद आपका जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो आपका आ जाएगा। तो ऐसे आपको क्या करना है, फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड कर लेना है। I hope आपको जानकारी पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा। तो इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दे दिया है कि कैसे आप यहाँ पे छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन में SSC state service examination का जो फॉर्म होता है वो उसमें आप फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर पूरी जानकारी मैंने आपको दे दिया है। अगर आपको जानकारी पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे। किसी भी प्रकार का क्वेरी होगा तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देंगे फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर से रिलेटेड। अगर आपसे अपलोड नहीं हो रहा है तो मेरे द्वारा भी अपलोड करवा सकते हो। इंस्टाग्राम का जो आईडी होता है वो आपको शो हो रहा होगा डिस्प्ले में, मुझे वहाँ पर डीएम करें, मैसेज करें और मुझे अपना जो फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर और आईडी और जो पासवर्ड होता है वो देखिए अपलोड करवा सकते हैं।